एक बात बताइए, पोजेशन मतलब कोई चीज किसकी है ये बताने के लिए Have Got का यूज करना चाहिए या Have का? मैं बताती हूँ, दोनों ही सही हैं। बस फर्क ये है कि जब आप Have Got का यूज करते हैं तो इसमें किसी और हेल्पिंग वर्ब की जरूरत नहीं होती, केवल Have के फॉर्म्स चेंज होते हैं पर गॉट ज्यों का त्यों रहता है। ऑन द अदर हैंड जब आप Have का यूज करते हैं तो अलग से हेल्पिंग वर्ब्स डू, डज या डिड की मदद लेनी पड़ती है और Have ज्यों का त्यों रहता है। चलिए कंपेयर करके देखते हैं Have Got वर्सेस Have. मेरे पास घर है, I have got a house और I have a house. क्या तुम्हारे पास पैसे हैं? Have you got any money और do you have any money? मेरे पास कोई पैसे नहीं हैं, I haven't got any money और I don't have any money. क्या उसके पास कार है? Has she got a car और does she have a car? उसके पास कार नहीं है, she hasn't got a car और she doesn't have a car. पाना है परफेक्शन तो फॉलो Kanchan. वीडियो पसंद आए तो शेयर करें।